Trigonometry.
I am Manish Kumar Tiwari from the Brilliant Tutorials. My tutorials belongs to CBSE and Bihar Board 3rd to 12th. अभी के वीडियो लेक्चर में जस्ट पीछे वाले लेक्चर पर ही हम चर्चा करेंगे, जिसमें मैंने पहले भी आपको बताया था इस प्रॉपर्टी के बारे में कि यदि किसी फंक्शन को मुझे प्राप्त करना हो तो मैं उसके अगले से अगले वाले टर्म में डिवाइड करूँगा। जैसे यदि मुझे वन को प्राप्त करना हो तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ से मैं चलूँगा टू की ओर और यहीं से मैं चलूँगा आपको थ्री की ओर। इस वन को प्राप्त करने के लिए मुझे टू तथा थ्री में डिवाइड करना होगा। ठीक इसी प्रकार यदि हम इसका रेसिप्रोकल करें, रेसिप्रोकल करने का मतलब कि यदि हम इसका उल्टा चलेंगे तो यदि हम फंक्शन इसको मान ले रहे हैं वन और इसको यदि हम मान ले टू और इस वाले फंक्शन को यदि हम मान ले थ्री, तो ये भी उसी टर्म का पालन करेगा। जैसे देखते हैं हम कि tan theta है, कितना है tan theta है, तो tan theta को निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि सेक थीटा और बाई आपको डिवाइड करेंगे कितना से, कोसेक थीटा से। इसी प्रकार यदि सेक थीटा को निकालना हो तो सेक थीटा के लिए फॉर्मूला हो जाएगा कितना, कोसेक थीटा। जी हाँ, cosec theta.
The Brilliant Tutorials CBSE and 3rd to 12th Amarpura Road, Naubatpur Lock Patna 801109.
और इसके तीसरा फंक्शन का जो काम करेगा वो आपका हो जाएगा कॉट थीटा। इसी प्रकार यदि मेरे को कोसेक थीटा निकालना हो, क्या कोसेक थीटा, तो कोसेक थीटा को प्राप्त करने के लिए हम क्या करेंगे, कॉट इसके लिए दूसरा फंक्शन होगा तथा कॉट के जस्ट बाद में जो कॉस होगा वो आपके लिए इसके लिए तीसरा फंक्शन होगा। इसी प्रकार यदि मुझे कॉट मिले तो कॉट थीटा को प्राप्त करने के लिए मैं क्या करूँगा, ये वन हो गया तो ये टू हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। तो कॉट थीटा को प्राप्त करने के लिए मैं कहूँगा कि कॉस थीटा और बाई आपका हो जाएगा साइन थीटा। इसी प्रकार यदि मेरे को कॉस थीटा निकालना हो तो cos theta equal to cos one हो जाएगा, तो साइन दूसरा हो जाएगा, तो टेन तीसरा हो जाएगा, मीन्स साइन थीटा और बाई टेन थीटा हो जाएगा। इसी प्रकार यदि मेरे को साइन थीटा निकालना हो, क्या साइन थीटा, तो साइन थीटा को प्राप्त करने के लिए मैं क्या करूँगा कि टेन थीटा और बाई जो इसके अगले स्टेप में मैं दिख रहा हूँ वो आपका सेक थीटा होगा। इस प्रकार हम इस दूसरे फंक्शन को भी जान पाएँ। अब हम लोग यह भी बताए थे, पीछे में मैंने यह भी बताया था कि इसका जो वैल्यू होता है डायगोनल को यदि हम मिला देंगे तो इसका वैल्यू आपका वन के बराबर होता है। इसी प्रकार यदि मैं इस फंक्शन को तथा इस फंक्शन को मल्टीपल फॉर्म में रखूं तो इसका भी वैल्यू आपका वन के बराबर आएगा, जैसा कि मैंने ये बताया था। यानी कि sine theta into cosec theta equal to आपका वन होता है। इसी प्रकार sine theta cosec theta one, cos theta into sec theta equal to one, cot theta into tan theta equal to one होता है। अब चूंकि हमारा लास्ट है और मैं आज का जो लेक्चर है मैं यहीं पे समाप्त करूंगा, बट इसके पहले मैं उसी टर्म को एक बार और रिपीट करूंगा, दूसरे ढंग से एक्सप्रेस करूंगा। तो आइए देखते हैं क्या है। तो किसी भी फंक्शन को यदि मेरे को प्राप्त करना हो, किसी भी फंक्शन को यदि मुझे प्राप्त करना हो तो उसके दोनों साइड के फंक्शन को यदि मैं गुना करूंगा तो वो फंक्शन मेरे को मिल जाएगा। जैसे यदि मेरे को साइन थीटा निकालना हो तो मैं क्या करूँ, साइन थीटा, और यदि मेरे को साइन थीटा निकालना हो तो मैं क्या करूँगा कि किनारे वाले टर्म्स को गुना करूँगा। जैसे अभी मैं tan थीटा निकालना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर लिखूँगा कि tan थीटा, तो tan थीटा के आजू बाजू में क्या है, तो tan थीटा के आजू बाजू में आपका साइन थीटा और ये है आपका सेक थीटा, तो इसमें गुना कर देना होगा। Means tan theta equal to हम फार्मूला लगा सकते हैं कि sine theta into sec theta. इसी प्रकार यदि मेरे को साइन प्राप्त करना हो, साइन, तो साइन थीटा के आजू बाजू क्या है, तो साइन थीटा के आजू बाजू आपका है tan थीटा, tan थीटा और ये है आपका कॉस थीटा, तो मैं बोलूँगा कि tan थीटा और इंटू कॉस थीटा। इसी प्रकार यदि मेरे को कॉस थीटा निकालना हो, कॉस थीटा, तो कॉस थीटा के आजू बाजू में क्या है, तो कॉस के आजू बाजू में है आपका कितना, साइन है और इधर से आपका कॉट है, तो मैं बोलूँगा कितना कि sine theta into cot theta. इसी प्रकार यदि मेरे को कॉट थीटा मिल जाए तो कॉट थीटा को मैं कैसे प्राप्त करूँगा, तो कॉट थीटा के आजू बाजू में आपका है कॉस थीटा और कोसेक थीटा, तो cos theta into cosec theta. इसी प्रकार यदि मेरे को निकालना हो कोसेक थीटा तो मैं बोलूँगा कोसेक थीटा इक्वल टू आपका हो जाएगा cot theta into sec theta, cot theta into sec theta. इसी प्रकार यदि मेरे को सेक थीटा निकालना हो तो मैं बोलूँगा कि सेक थीटा इक्वल टू आपका cosec theta into tan theta होगा। मैं किसी भी टर्म्स को आगे पीछे लिख सकता हूँ, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा। आज के लिए बस इतना ही। यदि आपको मेरे द्वारा बनाया गया यह वीडियो या प्रयास अच्छा लगता है तो कृपया कर इस चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें तथा अपने मित्रों के साथ में शेयर करना ना भूलें। पुनः मैं इस फंक्शन को एक बार और बताना चाहूँगा। यदि मेरे को टैन थीटा चाहिए तो इसके आजू बाजू वाले फंक्शन को इसके लिए गुना करना होगा। कहने का मतलब है कि tan theta equal to sine theta into sec theta. इसी प्रकार यदि मेरे को कॉट चाहिए, कॉट, तो इसके लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा कि कॉस थीटा तथा कोसेक थीटा को करना होगा। इसी प्रकार यदि मेरे को सेक चाहिए तो सेक को प्राप्त करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो tan theta into cosec theta में गुना करना पड़ेगा। ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।